हेलो students, इस वीडियो में आज हम chapter 8 Hanuman and I इसके क्वेश्चन आंसर्स करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, which role was Rupa assigned in the play the story of Rama? Was it in accordance with her expectations? Rupa को the story of Rama play में कौन सा रोल दिया गया था और क्या यह उसकी एक्सपेक्टेशंस के अनुरूप था? जो वो रोल इस play में चाहती थी, क्या ये उसके अकॉर्डिंग था? इसका आंसर है, Rupa was assigned the role of one of the monkeys in the Vanar Sena. Rupa को वानर सेना में जो बंदर थे उनमें से एक बंदर का रोल दिया गया था। No, it was not in accordance with her expectations as she wanted to play the role of Hanuman और रामा। नहीं, यह उसकी एक्सपेक्टेशंस के अनुरूप नहीं था क्योंकि वो play में हनुमान या राम का रोल चाहती थी। स्टार्टिंग में वो चाहती थी कि राम का रोल मिल जाए, लेकिन जब टीचर ने मना कर दिया था तो उसने सोचा था कि वह हनुमान का रोल play कर लेगी, तो ये उसकी एक्सपेक्टेशन से अलग ही था। क्वेश्चन 2 देखते हैं। Why was Rupa suddenly asked to play the role of Hanuman? Rupa को अचानक से हनुमान का रोल play करने के लिए क्यों कहा गया? इसका आंसर है, Rupa was suddenly asked to play the role of Hanuman because Alka, who was supposed to play the role of Hanuman, had contracted measles and had been running a high temperature since morning. Rupa को अचानक से हनुमान का रोल play करने के लिए इसलिए कहा गया क्योंकि अलका, जो हनुमान का रोल play करने जा रही थी, उसको मीजल्स हो गए थे। मीजल्स एक इन्फेक्शियस डिसीज होती है जिसमें स्किन पर छोटे-छोटे रेड स्पॉट्स हो जाते हैं और सुबह से उसकी बॉडी का हाई टेम्परेचर भी हो गया था, उसको फीवर आया हुआ था। क्वेश्चन थर्ड है, Rupa was sure that once on stage she would give a brilliant performance. Do you think she really managed to give a good performance? Rupa को विश्वास था कि वो एक बार स्टेज पर अच्छी परफॉर्मेंस जरूर देगी। क्या आपको लगता है कि उसने एक अच्छी परफॉर्मेंस दी होगी? इसका आंसर है, no, Rupa did not manage to give a good performance. She got nervous and messed up everything. She became a laughing stock for the audience also. नहीं, रूपा एक अच्छी परफॉर्मेंस देने में मैनेज नहीं कर पाई थी, वो नर्वस हो गई थी और उसने सब कुछ गड़बड़ कर दिया था और वह वहां पर जो जितने भी दर्शक बैठे हुए थे उनके लिए एक हंसी का पात्र बन गई थी।
बी पार्ट देखते हैं। Read the extracts from the play given below and answer the questions that follow. नीचे कुछ एक्सट्रैक्ट्स दिए गए हैं, उन पर बेस्ड क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आपको आंसर देने होंगे। फर्स्ट है I wish I could get Rama's role. मैं विश करती हूँ कि मुझे काश राम का रोल मिल सकता। I don't think the teacher will give you Rama's role. मुझे नहीं लगता कि टीचर तुम्हें राम का रोल देंगी। इस पर बेस्ड फर्स्ट क्वेश्चन है आइडेंटिफाई द टू स्पीकर्स। इसमें जो दो स्पीकर्स हैं उनको पहचानना है, वो कौन है। इसका आंसर है Rupa and Anu are the two speakers. Rupa और अनु दोनों स्पीकर्स हैं यहाँ पर। सेकंड क्वेश्चन है why won't the speaker in line one get Rama's role. Speaker को राम का रोल क्यों नहीं मिलेगा? इसका आंसर है the speaker won't get Rama's role because she is shorter than Radhika who is performing the role of Sita and has a shrill voice. जो स्पीकर है उसे राम का रोल इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि वह राधिका से छोटी है। राधिका जो सीता का रोल परफॉर्म कर रही है और स्पीकर की आवाज जो है वो श्रिल वॉइस है, तेज आवाज है जो अनप्लेजेंट लगती है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। Which role does the teacher assign to the speaker? कौन सा रोल टीचर स्पीकर को देती हैं? इसका आंसर है the teacher assigns the role of one of the monkeys in Vanar Sena to the speaker. जो टीचर है वो स्पीकर को वानर सेना में जो मंकीज हैं उनमें से एक का रोल दे देती हैं। नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट देखते हैं। You wanted to be Hanuman didn't you, do you think you can manage? तुम हनुमान बनना चाहती थी क्या नहीं, और क्या तुम सोचती हो कि तुम इसे मैनेज कर लोगी? इस पर बेस्ड फर्स्ट क्वेश्चन है who is the speaker, whom is the speaker talking to. Speaker कौन है और स्पीकर किससे बात कर रही है? The teacher is the speaker, teacher speaker है। She is speaking to Rupa, और वह रूपा से बात कर रही है। क्वेश्चन टू है इस पे based, why does she ask the listener to be Hanuman? वह लिसनर से हनुमान बनने के लिए क्यों कहती हैं? इसका आंसर है she asks the listener to be Hanuman because Alka who was suppose to play the role had contracted measles and had been suffering from high temperature. वह लिसनर से जो सुनने वाला है उससे हनुमान का रोल play करने के लिए कहती हैं क्योंकि अलका जो ये रोल play करने वाली थी उसको मीजल्स हो गए थे और जिसकी वजह से वो हाई टेम्परेचर से सफर भी कर रही थी।
इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, is the listener able to manage the role properly? क्या लिसनर रोल को अच्छे ढंग से करने के लिए योग्य थी? आंसर है no, the listener is not able to manage the role properly. Listener role को प्रॉपरली करने के लिए योग्य नहीं है। इसके बाद Hots देखते हैं। How did audience react when they saw Rupa's performance? Do you feel that Rupa's performance achieved the purpose of the play? जब ऑडियंस ने रूपा की परफॉर्मेंस देखी तो उसका रिएक्शन कैसा था, और क्या आप फील करते हैं कि रूपा की परफॉर्मेंस ने इस play के उद्देश्य को प्राप्त कर लिया था? इसका आंसर है the audience roared with laughter on Rupa's performance. Rupa forgot to pin up her tail and misunderstood the prompts given by the teacher. जो ऑडियंस थी वो रूपा की परफॉर्मेंस पे खूब जोर जोर से हंस रही थी। रूपा अपनी टेल को लगाना भूल गई थी और जो उसकी टीचर जो पीछे से उसके डायलॉग्स बोल रही थी उसको उसने गलत समझ लिया था। She trembled with fear on seeing Ravan and pulled off the mask. वह रावण को देखकर डर से कांपने लगी थी और उसने अपना मास्क भी उतार दिया था। Although the teacher was not happy with her, yet the audience enjoyed a lot. यद्यपि टीचर उससे खुश नहीं थी, फिर भी जो ऑडियंस थी, जो दर्शक थे, उन्होंने बहुत एंजॉय किया था। The purpose of the play was to entertain the audience and it was achieved. और इस play का जो उद्देश्य था वो था ऑडियंस को एंटरटेन करना, उनको खुश करना, और ये अचीव हो चुका था। इसके बाद Life Skills देखते हैं। Imagine yourself to be the teacher directing the play the story of Rama. How will you tackle the situation after knowing that Alka won't be able to perform in the play? Imagine करिए कि आप वो टीचर हैं जो the story of Ram play को डायरेक्ट कर रही हैं, तो जब आपको ये पता चलता है कि अलका परफॉर्म नहीं कर पाएगी play में, तो आप इस सिचुएशन को कैसे टैकल करोगे? इसका आंसर है if I would have been the teacher directing the play the story of Rama, I will tackle the situation by asking every member of Vanar Sena to act the role one by one. Then I would have selected the one who delivered the dialogues well. यदि मैं the story of Ram play की टीचर होती या होता तो मैं इस सिचुएशन को इस तरह से हैंडल करती कि मैं वानर सेना के जितने भी मेंबर्स हैं उनको एक के बाद एक एक्ट करने के लिए कहती और उनमें से जो भी डायलॉग सबसे अच्छे बोलता उसको मैं सिलेक्ट कर लेती। तो इस तरह से इस सिचुएशन को टैकल किया जा सकता था।
इसके बाद बी पार्ट देखते हैं। One is often placed in an embarrassing situation like the one in which Rupa found herself. How should one handle such situations? कोई भी पर्सन ऐसे सिचुएशन में जिस तरह से रूपा ने अपने आप को पाया था, एम्बेरस फील करता है, हर किसी को इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करना चाहिए? इसका आंसर है, if one finds himself or herself in an embarrassing situation, it is better to be cool and calm before taking any action and then follow the instructions. यदि कोई, चाहे वो बॉय हो या गर्ल हो, इस एम्बेरसिंग सिचुएशन में अपने आप को पाता है तो ये बेटर होगा कि कोई भी एक्शन लेने से पहले अपने आप को कूल रखें, बिल्कुल शांत रखें और उसके बाद ही जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं उनको फॉलो करें। इसके बाद आपकी बुक में Values में एक क्वेश्चन ऐसा दिया गया है, इसमें आपको डायलॉग्स लिखने हैं और उसके बाद में सजेशन भी देने हैं जिससे जो परफॉर्मेंस दी गई थी उसको अच्छा बनाया जा सके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ डायलॉग्स लिखे हैं और उनके सजेशन भी दिए गए हैं। इस तरह से आप सजेशन लिख सकते हैं। जिससे ये जो डायलॉग्स हैं उसके लिए सजेशन दिया गया है कि क्या हो सकता था। नीचे डायलॉग्स हैं, उस कंडीशन में भी आप क्या कर सकते हैं। इस तरह से आप ये सजेशंस लिख सकते हैं। फिर इसके बाद है writing skill. Imagine yourself to be Rupa. अब आपको इसमें इमेजिन करना है, कल्पना करनी है कि आप रूपा हैं। Write a diary entry expressing your feeling on your stage performance as Hanuman on the annual day function. इसमें आपको डायरी एंट्री लिखनी है। इसमें आपको एनुअल डे फंक्शन में जो आपने परफॉर्मेंस दी स्टेज पर एज ए हनुमान, वो आपको अपनी फीलिंग्स लिखनी है। तो आप इस तरह से एक डायरी एंट्री लिखेंगे। ये आप अपने वर्ड्स में भी लिख सकते हैं। हमने यहाँ पर इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस कर लिए हैं। Thank you.